Bihar में चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है और चारों तरफ मौत की बरसात हो रही है। एक तरफ जहां छपरा सिवान की आग अब गोपालगंज पहुंच चुकी है और अब तक जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या 50 से ज़्यादा पार कर चुकी है और बताया जा रहा कि सैकड़ों से ज़्यादा लोगों की मौत अब तक हो चुकी है। वहीं अभी की जो सबसे बड़ी खबर Bihar के बांका से आ रही है, इसमें बताया जा रहा कि 2000 से ज़्यादा कांवड़ियों का जत्था बाबा धाम जा रहा था, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई है। वहीं पत्थरबाजी की घटना भी सामने आई है और बवाल इतना ज़्यादा बढ़ गया कि पुलिस की गाड़ी को भी लोगों ने आग लगा दिया। दारोगा भी इस पत्थरबाजी में घायल हो गया है और मार मार कर दारोगा का मुंह कान भी लोगों ने फाड़ दिया। और आखिर पूरा मामला क्या है, पूरा मामला इस चार से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर Bihar के बांका से आ रही है, जहां बताया जा रहा कि 2000 से ज्यादा श्रद्धालु कांवड़ियों का जत्था बाबा देवघर जा रहा था, बाबा धाम जा रहा था। तभी एक अनियंत्रित गाड़ी जो कि स्कॉर्पियो बताई जा रही है, 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से आती है और उन 2000 श्रद्धालुओं पर गाड़ी चढ़ जाती
हॉस्पिटल में है, कहाँ है?
अच्छा, आपके गांव का भी लोग था?
हाँ, चार पाँच होगा, दस पंद्रह को होगा।
कितना? अच्छा, ये लोग कहाँ से कहाँ जा रहे थे?
तो ये सुल्तानगंज जा रहे थे।
हैं?
सुल्तानगंज से आपको तेलडिया जाना था और तेलडिया होते हुए भरको होते हुए जाना था जेठौरनाथ।
अच्छा। अच्छा, तो रास्ते में ही दुर्घटना हो गई।
हाँ, रास्ते में सुनने में आया है, अभी तो क्लियर पता नहीं।
थे, हमको सूचना मिला कि कौन गांव था वहाँ एक्सीडेंट हुआ है।
हम्म।
हम लोग गाड़ी से जा रहे थे, वहाँ जैसा ही पहुँचे तैसा ही कुछ उग्रवा अथी हो गया, पब्लिक पचास पचास साठ पब्लिक गाड़ी को कूचने लगा। इसके बाद हम लोग भागे वहाँ से, रास्ता में घेर के गाड़ी से मोटरसाइकिल से चहेट के पकड़ के मारपीट सब शुरू कर दिया।
और 112 वाहन को आग भी लगा दिया।
हाँ, अब जो वाहन आग लगा के नहीं देखे, लेकिन कूचते हुए हम देखे।
है, जिससे छह श्रद्धालुओं की कांवड़ियों की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। और जब इस घटना की सूचना 112 की पुलिस टीम को मिलती है और 112 की पुलिस टीम जब घटना स्थल पर पहुंचती है तो लोग इतने ज़्यादा आक्रोशित हो जाते हैं कि 112 की पुलिस टीम की गाड़ी में ही आग लगा देते हैं, पथराव किया जाता है और इस पथराव में एक दारोगा घायल बताया जा रहा है। बताया तो यहाँ तक जा रहा कि दारोगा के साथ लोगों ने, आक्रोशित लोगों ने मारपीट की घटना को भी अंजाम दिया है। वहीं आपको बताते चले कि Bihar में लगातार जहरीली शराब से मरने वालों का आंकड़ा लगातार सैकड़ा पार कर गया है और Bihar में एक तरीके से मौत की बरसात हो रही है। वहीं पटना में भी संत माइकल स्कूल की बस ने दीघा में एक चौहत्तर वर्षीय महिला के ऊपर बस चढ़ा दी, जिससे उसकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई। और जो रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी आ रही है, दरअसल उसके अनुसार बताया जा रहा कि बांका में कांवड़ियों के झुंड को एक अनियंत्रित स्कॉर्पियो ने कुचल दिया, जिसमें पांच कांवड़ियों सॉरी छह कांवड़ियों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि दर्जनों लोग घायल बताए जा रहे हैं। घटना फूली झूमर थाना क्षेत्र के नगरडीह गांव के पास की है। सभी श्रद्धालु सुल्तानगंज से जल भरकर ज्येष्ठ गौरनाथ महादेव मंदिर जा रहे थे, बाबा धाम जा रहे थे और घटना के बाद चालक स्कॉर्पियो लेकर फरार हो गया और घटना होते ही आसपास के लोग वहां जमा हो गए। घटनास्थल पर उग्र ग्रामीणों ने पुलिस की 112 की गाड़ी को आग के हवाले कर दिया। फिलहाल घटनास्थल पर अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। मृतकों की पहचान अमरपुर थाना क्षेत्र के रामचंद्रपुर इटहरी निवासी रामचरण ताती, अमरपुर थाना क्षेत्र के शोभनापुर निवासी लाखों कुमारी, रजौन थाना क्षेत्र के मोहनपुर निवासी अर्जुन यादव की पत्नी ललिता देवी, दिनेश यादव की पत्नी सुमित्रा देवी और अरुण पासवान की पत्नी चूल्हो देवी उर्फ मनु देवी के रूप में की गई है। वहीं घायलों में सहदेव यादव की पुत्री जूली कुमारी, पुतुल देवी, जानी देवी, छविलाल देवी और शांति देवी शामिल है। और बताया जा रहा कि दर्जनों लोग घायल हुए हैं इस हादसे में और जो भी घायल हैं उनका इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। वहीं बताया जा रहा कि घटना के संबंध में जत्था में शामिल लोगों ने बताया कि लगभग 2000 लोगों का जत्था सुल्तानपुर से जल भरकर बाबा देवघर जा रहा था, बाबा धाम जा रहा था। तभी बांका जिला के फुल्ली डूमर थाना क्षेत्र के अंतर्गत नगरडीह गांव के पास एक अनियंत्रित स्कॉर्पियो जो इंग्लिश मोड़ की ओर से आ रहा था और उसकी रफ्तार 180 किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा थी, वह कांवड़ियों की भीड़ में जा घुसा और श्रद्धालुओं को रौंदते हुए शंभूगंज की ओर फरार हो गया। इस घटना में छह कांवड़ियों की घटनास्थल पर मौत हो गई, जबकि दर्जन भर श्रद्धालु गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। घटना होते ही घटनास्थल पर स्थानीय लोग जमा हो गए और घायल लोगों को अस्पताल भेजने की तैयारी में जुट गए। लोगों ने घटना की सूचना अमरपुर थाना को दी। सूचना मिलते ही घटनास्थल पर 112 की पुलिस टीम पहुंची, जिसे आक्रोशित लोगों की भीड़ का सामना करना पड़ा और लोग इतने ज़्यादा आक्रोशित थे कि पुलिस की गाड़ी में ही आग लगा देते हैं। दारोगा के साथ मारपीट की जाती है और दारोगा जख्मी हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा कि पुलिस जिस वाहन से आई थी उसी गाड़ी के हवाले कर दिया गया, आग के हवाले कर दिया और कुछ ही देर में गाड़ी धू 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 जलकर राख हो जाती है। वहीं फिलहाल घटनास्थल पर तनावपूर्ण स्थिति हो गई। पुलिस स्थिति को नियंत्रित करने की कोशिश कर रही है और मौके पर एसपी महोदय भी पहुंच चुके हैं। इससे आप घटना की गंभीरता के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं। महादेव से यही प्रार्थना करते हैं कि जो भी मृतक श्रद्धालु थे उन्हें अपने श्री चरणों में स्थान दे। वहीं आपको बताते चले कि जहरीली शराब से भी Bihar में लगातार मौतें हो रही है और मौत का आंकड़ा बताया जा रहा कि सौ पार कर चुका है, सकत पार कर चुका है और इस मामले पर हमारी नज़र बनी हुई है। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।